हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड मध्यमा परीक्षा के रूटीन के बारे में कि आपका जो एग्ज़ाम शेड्यूल किए गए हैं छः जुलाई, छब्बीस जुलाई से, उसमें आपका किस दिन कौन से एग्ज़ाम होने वाले हैं, ये सारे चीज़ हम ऑफिशियल नोटिस खाने वाले हैं और कितने आपके पेपर देने होते हैं और कब से कब से आपका Admit card मिलने वाले हैं, तो ये सारी जानकारियाँ हम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और सारे चीज़ों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि सारे चीज़ों हम आपको क्लियरली बता सकें। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यदि हम बात करें झारखंड मध्यमा परीक्षा की, तो आपका जो परीक्षा है वो बोर्ड की तरफ से जारी दिया गया है। आपका रेटिंग वो 26 जुलाई से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे। 26 सात 2022 मंगलवार से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट किए जाएंगे और एक दिन में दो पार लिए होंगे, मतलब दो पेपर एक दिन में लिए जाएंगे। एक पेपर का टाइमिंग क्या होंगे, एक पैंता सॉरी नौ पैंतालीस सुबह में नौ पै नौ पैंतालीस से एक बजे तक आपका एग्ज़ाम चलेगा। उसके बाद आपका तीन घंटा के पेपर होते हैं, क्योंकि पंद्रह मिनट आपको दिए जाएंगे भरने के लिए, तो दस ग्यारह बारह एक तीन तीन आवर आपका एग्ज़ाम चलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट दो एग्ज़ाम होंगे वो आपको दो बजे से स्टार्ट होंगे और पाँच पंद्रह तक आपका एग्ज़ाम चलेंगे। तो इस तरह से रूटीन रहता है। एक दिन में आपको दो पेपर लिए जाएंगे और सारे दिन आपका दो पेपर होंगे। तो आपका जो एग्ज़ाम है वो मंगलवार से छब्बीस छब्बीस सात दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होने जा रहे हैं। और प्रथम पेपर आपका जो होंगे वो संस्कृत व्याकरण होंगे। कौन होंगे? संस्कृत व्याकरण होंगे और जो कि नौ बजे साढ़े नौ पैंतालीस से आपका स्टार्ट होंगे। और यह एक अनिवार्य सब्जेक्ट है। टोटल आपको कितने अनिवार्य सब्जेक्ट देने होते हैं ये भी हम आपको लास्ट में बताएंगे और एक्स्ट्रा कौन से आपको देने होते हैं। और यदि हम सेकेंड पेपर की बात करें तो वो संस्कृत द्वितीय पत्र, जिसे हम संस्कृत साहित्य भी बोलते हैं, तो ये दूसरा पेपर हम मेरा क्या होगा, संस्कृत साहित्य होगा। उसके बाद आपका सत्ताईस का जो एग्ज़ाम होने जा रहे हैं वो आपका प्रथम पारी में होंगे संस्कृत तृतीय पत्र, जिसमें वेद, ज्योतिष और दर्शन शास्त्र आते हैं। तो सत्ताईस का आपका संस्कृत तृतीय पत्र होंगे जिसमें वेद, ज्योतिष और दर्शन आएंगे। और सेकेंड पाली में जो आपका होंगे वो होंगे राष्ट्रीय भाषा हिंदी, मतलब चतुर्थ सॉरी चतुर्थ पत्र जो है हिंदी होंगे। जो चौथा अनिवार्य सब्जेक्ट है मेरा वो क्या है, हिंदी है, जो कि आपका सत्ताईस को सेकेंड पारी में आपको देखने को मिलेंगे। तो प्रत्येक दिन आपका जो दो पेपर होने होंगे तो दोनों पेपर को आपको अच्छे से देने देने होते हैं, क्योंकि दोनों पेपर आपका तीन तीन आवर का होते हैं।
तो इसके लिए आपको अच्छे से तैयारी बचे हुए दिन में, बारह बचे हुए बारह डेज में आपको अच्छे से तैयारी करना होगा ताकि आप अच्छे से लिखें और अधिक से अधिक नंबर ले आए। अगर हम 28 तारीख की बात करें, जो कि गुरुवार का दिन है, बृहस्पतिवार को आपका जो पेपर होंगे वो पाँचवा अनिवार्य सब्जेक्ट है, जो कि क्या है, सामाजिक विज्ञान। और सेकेंड पारी में दो बजे से जो होंगे वो क्या होंगे, षष्ठ पत्र मतलब छठा अनिवार्य सब्जेक्ट आपका अंग्रेजी होने जा रहा है। तो आपका जो टोटल अनिवार्य सब्जेक्ट होते हैं वो सिक्स होते हैं। तो इसमें आपका छः अनिवार्य सब्जेक्ट है और आपको एक ऐच्छिक रखे रखे होते हैं, तो सातवां आपका पेपर वो ऐच्छिक पेपर होते हैं। लेकिन ये तीन दिन सबका एग्ज़ाम चलेंगे और दोनों सीटिंग में सबको देने होंगे, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस, तीन दिन आपका तीनों पेपर देना होता है, क्योंकि छः पेपर आपका अनिवार्य सब्जेक्ट है, इसका मार्क्स आपका ऐड होते हैं। और ऐसे तो ऐच्छिक का भी एक ऐच्छिक आपको रखना होता है, तो उसका भी मतलब अनिवार्य ही होते हैं समझिए, लेकिन सिक्स आपका अनिवार्य सब्जेक्ट होते हैं, इसमें आपको एग्ज़ाम देने ही देने होते हैं। तो आपका ये छः जो अनिवार्य सब्जेक्ट है वो आपको अट्ठाईस को समाप्त हो जाएंगे। और उनतीस का जो है वो ऐच्छिक, उनतीस तारीख से आपका ऐच्छिक सब्जेक्ट शुरू हो जाएगा। जो एक्स्ट्रा में सब्जेक्ट रखे रहते हैं, जैसे कि कोई विज्ञान रखा होगा तो उसका उनतीस को फर्स्ट पारी में विज्ञान होगा। यदि गणित रखा होगा ऐच्छिक में तो सेकेंड पारी में वो उसको गणित पेपर देने होंगे। ये सब एक्स्ट्रा पेपर है, जो रखे होंगे उसी का होगा, नहीं रखा होगा तो उसका नहीं होगा। लेकिन यहाँ तक आपके अट्ठाईस तक आपका अनिवार्य सब्जेक्ट है तो वो आपको देने ही देने होते हैं। और उसके बाद हम तीस को हम बात करें, तीस जुलाई को, तो तीस जुलाई को पुरोहित पुरोहित होंगे जो कि फर्स्ट पेपर होंगे, और सेकंड में आपका संगीत होंगे। जो संगीत रखेंगे उसका संगीत होंगे, जो जो पौरोहित रखेंगे उसको पौरोहित पेपर देने होंगे। तो तीस को आपको शनिवार का दिन ये दो पेपर होने जा रहे हैं। और आप ऐसे तो दो जुलाई, दो अगस्त तक आपका एग्ज़ाम होंगे। उसके बाद एक का जो आपका पेपर है वो जो गृह विज्ञान रखे होंगे उसका होगा, और जो अपना भाषा रखे होते हैं जैसे खड़िया, खोरठा, कुरमाली, नागपुरी, मैथिली, भोजपुरी, ये सब यदि कोई रखे होंगे तो उसका होगा, नहीं रखे होंगे तो कोई बात नहीं, तो उसको देने की ज़रूरत नहीं है। वो आपका Admit card में मिल जाएंगे कि आपने अनिवार्य सब्जेक्ट क्या रखे हैं। यदि आपका दो अगस्त की हम बात करें तो दो अगस्त का आपका वाणिज्य विज्ञान होंगे तो ये जो एक्स्ट्रा पेपर में रखे होंगे उसका होगा, नहीं तो आपका नहीं होगा। वैसे मेनली आपका एग्ज़ाम अट्ठाईस तक, अट्ठाईस जुलाई तक आपका एग्ज़ाम चलने वाले हैं, तो अट्ठाईस तक आपको एपियर होना ही होना है और उसके लिए आपको अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करना है ताकि आप अच्छे से लिखें और फर्स्ट डिवीज़न में भी अच्छे मार्क ले आए, ताकि आपको आगे एडमिशन करने में कोई दिक्कत ना हो और या जो भी पर्पज़ से आप एग्ज़ाम दे रहे हैं उसमें भी कोई दिक्कत आपको नहीं हो। और यदि हम इसका साइट का फर्स्ट पॉइंट देखें तो आपको इस साइट से मतलब सोलह जुलाई को आपको Admit card यदि होगा तो प्रवेश पत्र आपका download कर सकते हैं। इससे सत्रह सात दो हज़ार बाईस से आपका प्रवेश पत्र दिए जाएंगे तो आप वहाँ से download कर सकते हैं, नहीं तो हम भी आपको download करके बता देंगे। और आपका जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है, जो प्रायोगिक जो परीक्षाएं होंगे वो आपका जो मेन एग्ज़ाम है वो समाप्त होने के बाद ही होंगे। जैसे कि आपका दो का एग्ज़ाम, सारा एग्ज़ाम सारा पेपर ख़त्म हो रहे हैं तो आपका तीन अगस्त से तीन अगस्त से पाँच अगस्त तक आपका ये मतलब प्रायोगिक परीक्षा एवं आंतरिक मूल्यांकन का दिनांक दिनांक दिया गया है। प्रायोगिक परीक्षा जो वो आपका कब से होंगे तो तीन अगस्त से आपका पाँच अगस्त के बीच में वो विद्यालय में ही होते हैं। जिस विद्यालय में आपने एडमिशन लिए हैं वहाँ से ही आपका आपको आपका जो ये प्रायोगिक परीक्षा होता है वो देने होते हैं। तो इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और आपका जो सिक्स अनिवार्य सब्जेक्ट है उसको अच्छे से तैयारी करिए और एक आपने ऐच्छिक रखे होंगे तो ऐच्छिक रखे होंगे वो पेपर आपको देने होंगे। तो चलिए अभी तक के लिए इतना ही, मिलेंगे आगे वाले वीडियो में। Thank you.